हेलो फ्रेंड्स मेरा नाम है मनीशा स्वागत है आपका कार्डियू किचन में आज हम बनाने जा रहे हैं नाचोज नाचोज मकई के आटे और मैदे को मिला कर बनता है ये बच्चों को बहुत ही पसंद है और टी टाइम स्मैक के जैसे भी हम इसको काम में लेते हैं चलिए नमक, मिर्ची, हल्दी and amchur और इसके लिए जो हमें बाइन करने के लिए पानी चाहिए को एकडो त्यार करने के लिए वो बुनगुना पानी हमें चाहिए जेगे होगा पानी मेंने पहले से ही गर्म कर लिया है मिक्सिंग बावल में सबसे पहले लेंगी अपना मकई का आत मिर्ची जादा नहीं नोगे मिर्ची थोड़ी सी दलता है यह भी टेस्ट के अपलें कि शे कक्लर के लिए हम जालेंगे अम प्रफ और प्रल मेर्वाम जोरी फटाई के लिए झालेंगे। अब इसको हम यह थे बिम्हायड पानी लीना है और मिक्स करके भीदेट इसको भांड सी हम्हें hollyim करेंगे फिर इसको सांuel बाइं और करेंगे इसमें हमितe नहीं हें हैं ज़री इसको हमाइगी टो यह लेंगी क्योंकि मक्यावी कायता है वो अपानी बहोत लेता है फोड़ा फोड़ा करके पानी डालना है हमें एक साथ सारा नहीं डालेंगे इस पूरे उसको डो को तयार करने में लगबग एक कपके जितना ही पानी लगता है इसे जादा पानी इसमें लगगा नहीं पानी लगता है लेकिन थोड़ा सा नरम ही हमें रखना है टाइट नहीं करना है पूरा एक कप हमारा पानी लगा है इसमें इसको इस तरह से रखके इसको हम 20-25 मिनिट के लिए रेस्ट करने के लिए छोड़े लिए क्योंकि यह पानी अब्सवर्ब करेंगा उसके बाद एक अच्छा दो हमें मिलेगा इसको छोड़ देना है आधे घंटे के बाद हम इसको चुरू करेंगे बनाना आधा घंटा हो गया है अब अपना डो चैक कर लेते हैं देखिए थोड़ा साथ हो गया अर्चे से एक तम सब्सवर्ट डू इसके लिए हमें चाहिए होगा मुझे थोड़ा सा यह नरम लग रहा है क्योंकि हाथ से चिप चिप कर रहा है इसमें थोड़ा सा मैदा और लगा सक्त डू क्योंकि इसको बेलेंगे तो यह चिप केगा फिर इसमें से हमें एक लेंगे अपना चोटा सपेडा बनाएंगी थोड़ा दस्ट करेंगे इसको और बेलेंगे अच्छे से बेलेंगे इसकी थिकनेस थोड़ी सी जादा ही रखेंगी नाचोल हमेशा मोटे होते हैं पतले नहीं होते हैं आप देख लीजे इसकी थिकनेस अब इसको हम पेजा कटर से कट करेंगे पहले साइट निकाल देते हैं क्योंकि हमें ट्रैंगल शेप्स रहे होंगे अपने की यह देखियन की ट्रेंग». अजय अन्यू फिर्टियान, ये देखिए. किलों जादोफंच क्यांद О्… किलों हुआं इस तक हैं और कुण में सबस्क्राइब। ये पर पिरे वह जाना हैं. शेट बहुत- अच्छे नहीं होने हैं दोनों साइट साइट से अगर नहीं हो गजाः तही होस Heute अगर दे भर तीज गाजने कर गरम हो गया यह तेल थोड़ा थोड़ा एक जम दालते ही उपर आने लगा है भाँ जादा गैस पे हमें इसको नहीं करना है लोग से मीडियम पे हम इसको टैलेंगे एक एक करके इसी तरह अपने तालेंगे सारी एक साथ नहीं डालने हैं एक एक करके डालेंगे एक बार में उतनी डालेंगे जितने कड़ाई में आ सकते हैं बहुत जादा एक सार नहीं डालने हैं हमें इसको लो से मीडियम प्लिंप हमें अच्छे से तलना है थोड़ी थोड़ी दिन में इसको हम टर्ण करेंगे एक प्रिस्क और गॉल्ड़न हो जाएंगे अगर अम इसको तेज आग पे सिखेंगे तो यह कच्छे रह जाएंगे इसको तेज आप नहीं बनेगे इसमें इसलिए कोशिश करिए इसको कम गे इसी तरह से इसको एक से डेट मिनट लगी का और फटा-फट से सारे तलके तया जाल लेना है इससे ज्यादा इसको हम नहीं तलेंगे इसी तरह आप देख लीजिए से कलर कितना अच्छा गोल्डन आया है इसी तरह हम बाकी बच्वे भी अपने सारे नाचोंस देफ्राय करेंगे देखें बाकी बच्वे इसी तरह लो फ्लेम पे अपने सारे तल लोगी यह देखें हमारे सारे नाचोंस दलके तयार है इस तरह से देखेंगे अगर इसमें अच्छा से चेट करेंगे तो यह बहुत ही बढ़िया बनेंगे बिल्कुल कृस्प बनेंगे एक भी नहीं फूलेगा इसमें से देखेंगे अपने साव को तोड़के दिखाते हूं आराम से टूट रहा है इसमें से आपको अवाज आई रही है पहुत अगरिक करें तो यह